मठरी बनाना भी बहुत आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है और इसे एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी मैदा लिया है। तो ये लगभग एक पाव के लगभग होगा और इसमें थोड़ा सा हमने अजवाइन डाला है और थोड़ा सा कस्तूरी मेथी। और इसी के हिसाब से हमें नमक ऐड करना है और हमें थोड़ा सा पाँच छः चम्मच के लगभग इसमें ऑयल ऐड करते हुए इस तरीके से देखिए जैसे बंध जाए ये मुट्ठी से, तो इतना ही हमें ऑयल को ऐड करना है। और थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए एक नॉर्मल डो तैयार कर लेंगे, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, सेम उसी तरीके से हमें बना लेना है। और 10 या 15 मिनट के लिए रख दीजिए। रखने के बाद इसे इस तरीके से गोलियाँ कट कर लीजिए। कट करने के बाद क्या करना, बस उसमें कुछ नहीं करना। चाहे तो आप इसे रोटी जैसा बना के बेल के थोड़ा मोटा ही बेलिएगा, उसे सांचे से कट कर दीजिए, जैसे गिलास हो या कटोरी हो छोटा साइज़ का, या फिर इस तरीके से मेरे तरीके से आप बनाइए तो और भी आसान है। तो मैंने यहाँ पे छोटी छोटी लोइयों को कट किया और इस तरीके से फोक से इस पर होल कर दिया है। इसी तरीके से मैंने पूरा बना लिया है। अभी क्या करना है, गैस जला के मैंने कढ़ाई को चढ़ा लिया था और ऑयल को भी मीडियम फ्लेम पे ही गरम रखा। ये दीजिए, देखिए सारे जो मठरी हैं इसमें मैंने ऐड कर दिया है। इसको लगभग पाँच मिनट के लगभग में ये थोड़ा तल जाएगा। इसे ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं तलना है, मीडियम फ्लेम पे ही तलना है। तो ये लीजिए, देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसे उतार लेंगे। और हाँ, इसे चाय के साथ खाइए या फिर ऐसे ही खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप एक दो महीने के लिए स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। तो गाइस, आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, होली आ रही है ना, तो आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाइए और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। Bye bye, take care.